हेलो दोस्तों मैं दिल साथ अमध आपके लिए लेकर कहा हूँ एक और नहीं वीडियो तो अज हम बात करने वाले हैं अज हम बात करने वाले हैं कि आपके ऐसे कौन से एंकर टेक्स्ट है जिस पर आपने अपनी वेबसाइट के बैक लिएट के उपर कि आपके कौन-कौन से बैक लिएक लिक्ट आपके क्रेटेड रहे तो सक्किल सबस्द पहले हम चलते हैं हर्फ की वेबसाइट के उपर हम आच lovers की वेबसाइट के अपर आने के बाद यहाँ पर आपको एबसाइट मिल और वेबसाइट को आपको किस तरीके से HRF में connect करना है अगर आपने उसकी वीडियो नहीं देखिए तो उसको आप हमारी प्लेलिस में जाकर चेक कर सकते हैं आपको हमारी HRF की प्लेलिस के अंदर वो वीडियो मिल जाएगी तो आप सबसे पहले हम चलते हैं अपनी वेबसाइ और अगर आप यहां नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद आपको को लेजिक करने के बाद सबसार पहले जो आपको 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 एंकर कर मिलेगा anchor में total आपके जितने भी referring domain या आपके do follow और no follow जो भी आपके जो backlink होंगे वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे और यहाँ देखेंगे कौन से आपका जो anchor text है particularly उस पर आपका backlink create हुआ है अब अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो आपका particular URL है बहुत से ऐसी websites होती है जो directly आपके URL के उपर ही automatically anchor text create कर देती है तो ऐसे आपके URL के उपर भी आपका anchor text create हो जागा यहाँ पर देख सकते हैं अगर हम बात करें इस particular anchor text की तो इसके total 81 referring domain है total 27 आपके do follow back link है और यहाँ पर अगर pages की बात करें तो 141 आपके जो referring pages है और आपके available है सतर जुलाई आपको यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पहला जो anchor text चेक किया गया था वो सतर जुलाई को चेक किया गया और लाज जो चेक किया गया वो 28 गंटे पहले चेक किया गया अगर हम उसकी detail चेक करें तो detail में आपको किस तरीक से वो referring domain चाहिए या फिर snippets चाहिए अगर हम referring domain चेक करना चाहते है तो referring domain पर आपको यहांपे store कर जाएगा यहांप 100 websites यहां पर store कर रहे है वही हम बात करें यहाँ पर snippets की अगर snippets पर क्लिक करें तो आपके कौन-कौन से snippets आपके created हुए हुए है वो आपको यहाँ पर show करते गए यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर आप भी loaded हो रहा है अगर वही बात करें next की तो अगर यहाँ पर भी आप देखेंगे तो यह corporate travel management का ह है ठीक है यह आपका एक particular जो URL है वो created है यह URL के उपर anchor text यह भी है जैसे आपका यह business travel का है उसी तरीके से आपका यह corporate travel का है इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर snippets open हो चुका है तो आपके total आपके जो five snippets हैं वो आपके यहाँ पर show कर रहे हैं पर देख सकते हैं anchor text भी surrounding text जो देख सकते हैं यह है आपका user websites है this URL यह भी आपका देख सकते हैं पांच आपके जो ऐसे snippets है जो आपके show कर रहे है total backlink यहाँ पर दिखा सकता है कि इस particular URL पर total backlink कितने है और referring domain कितने है अगर इसकी बात करें तो इस पर आपके 8 है इस पर पां 107 है यह आपका total 2% पढ़ता है पुरी website का और यहाँ अगर बात करें तो यह 28% पढ़ता है do follow backlink का ठीक है अब यहाँ आद करते हैं यहाँ पर सीधा-जीधा detail के अंदर वही से दुबारा से referring domain चेक करना चाते है इस URL का तो यहाँ पर भी आप देख सकते है total आपको जो referring domain ह आपको बिल जाएंगे आप total next hundred करके आपको जितने नेक्स हंडेट चेक करने है उसको आप चैक कर सकते है ठीक है इसको क्लोस कर देते है ऐसे ही आप क्या कर सकते है आपको जो भीí पर्टिकुलरी एक anchor-text किसी भी anchor-text और प geographic करना है तो उसको check कर सकते है यहाँ पर आपको next pages इस मिल जाएंगे साथ के साथ आपके limit भी बढ़ा सकते हैं 50 से ले करके 100 करके check कर सकते हैं एक साथ आप 100 keyword यहाँ पर देख पाएंगे और यहाँ पर page को change करके पहले 100 keyword वहाँ देखेंगे उसके बाद next 100 keyword यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर हम यहाँ बात करें term 1 की यहाँ यहाँ पर देखेंगे term आ रहा है यहाँ पर term की बात क्यों तो यहाँ पर एक particular single keyword यहाँ पर देखेंगे यह की website है यहाँ पर देखेंगे यह पर देखेंगे particular URL है तो यह आपके single anchor text है वहीं बात करें यहाँ पर website की तो यह भी single anchor text है US है आपका single anchor text है यहाँ पर अमेरिका टूल, यूरोप, ग्लोबल, यह क्या है, आपके single anchor text है, जिसके आपके जो backlink है, या website का जो link है, वो connected है, ठीक है, वहीं हम next की बात करें, term two word की, term two word वो होते हैं, जिसमें आपके दो आपके जो होते हैं, keyword आपके होते हैं, word होते हैं, यानि आपके, service America, booking tool, यहाँ पे agent USA in Europe, service USA जैसे, air global, global corporate, यह क्या है, आपके दो keyword हैं, यानि आपके इसमें, यानि इसमें आप दो word को check कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे बात करें, एक end है, यहाँ travel है, tourism है, टूरिजम है, एक company है, तो यानि पर क्या है, term two के अंदर यहाँ पे आपके दो word मिलेंगे आपको, जिसको आप चेक कर सकते है, anchor text के जैसे, अब बात करते है, three word की, ठीक है, three word के अंदर, यहाँ पे आपको तीन word मिलेंगे, जिसको आपने अपनी website का किसी भी एक particular URL को आपको connect कर रखा है, अगर हम इसकी detail चेक करना चाहेंगे, इस particular anchor text के उपर कितनी जो referring domain created है, तो यहाँ पे देख सकते है, total आपको यहाँ पे, आपको मिल जाएंगे, 10 के करीब आपको referring website से आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, वही snippets की बात करें, तो snippets भी आपको देख सकते हैं, यह 5 आज से आपको snippets हैं, जो यहाँ पे आपको मिल रहे हैं, इस particular anchor text के उपर, वहीं बात करते हैं, किसी और है, total सबसे पहले, जो anchor text find हुआ था, वो 20,23 को find हुआ था, और जो last find हुआ है, वो 25 गंटे पहले हुआ है, वहीं आपको इसकी detail चेक करें, तो detail भी चेक कर सकते हैं, इसकी जो particular referring domain आपको दो हैं, और यहाँ पे आगर हम बात करें snippets की, तो यहाँ से snippets को भी आप चेक कर सकत है, बहुत से लोग आपके एक ही term को use करते हैं, कुछ आपके दो को, कुछ तीन को, कुछ चार को, तो इस तरीके से, जिस भी तरीके के आपको जो anchor text check करने हैं, उस anchor text को आप चेक करके हैं, उसकी जो भी आपने backlink create किये होंगे, उस backlink को आपके अगर सकते हैं, चेक कर सकते ह हैं, और कितने आपके website के उपर backlink create नहीं है, उसको आप देख पाएंगे, और आप क्या कर सकते हैं, उसको जो anchor text है, या referring domain है, या फिर ही आपकी जो website है, उस पर आप क्या कर सकते हैं, दोबार से create कर सकते हैं, तो lost website को आप किस तरीक से check कर पाएंगे, कि आपका backlink lost हो चुक out कर सकते हैं, आपको हमारी playlist के अंदर या आपको वीडियो मिल जाएगी, और साथ के साथ आप अगर Samras या WordPress या फिर Google Ad, या फिर आपको YouTube के बारमे में जाना है, तो आप हमारी playlist के अंदर जाकर के check कर सकते हैं, कई सारे आपको और अगला playlist मिल जाएगी, अगर आपको ये व उड़े में तब तक के लिए, थैंक यू